नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education द्वारा बनाया इंटरनेशनल बॉर्डर सीरीज़ में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineeth Sagar. International border series का पार्ट टेन वीडियो है ये दोस्तों। इससे पहले की videos में हमने Mediterranean Sea, Black Sea, Caspian Sea, Caribbean Sea, South China Sea, Australia and Tasmanian Sea, Red Sea ऐसा सब डिस्कस किए थे। इसके Border Countries कौन कौन सा है, ज्योग्राफिकली इंपॉर्टेंट हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में क्या क्या इंपॉर्टेंट है, ये सब हमने डिस्कस किए थे। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दोस्तों Persian Gulf. Persian Gulf के geographicalimportance क्या क्या है, Border Countries कौन कौन से, मेजर रिवर्स कौन कौन से जो Persian Gulf में आके मिलते हैं, ये सब हम डिस्कस करेंगे। आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा दोस्तों। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर भी बन सकते हो ज्वाइन बटन दबा के। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं Persian Gulf. Persian Gulf is a Mediterranean Sea in Western Asia. तो बेसिकली Persian Gulf का जो लोकेशन है वेस्टर्न एशिया में है। It is a Mediterranean Sea. अब देखो दोस्तों, African continent and European continent के बीच में जो मेडिटेरेनियन सी है उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। ओशियनोग्राफी में मेडिटेरेनियन वर्ड का मतलब होता है a mostly enclosed sea that has limited exchange of deep water with outer oceans and where the water circulation is dominated by salinity and temperature differences rather than winds. एक बार मैं आपको मैप दिखा देता हूं। इसमें जो रेड बॉक्स में आपको दिख रहा है ना दोस्तों, ये है Persian Gulf. आपको दिख ही रहा है ये वेस्ट एशिया में है। इंडिया का गुजरात पार्ट आपको इधर दिख रहा है। तो इंडिया से अरेबियन सी, अरेबियन सी से Gulf of Oman, Gulf of Oman से Persian Gulf. अब देखो दोस्तों, इसकी जो Border Countries के बारे में एंड रिवर्स के बारे में हम अगले स्लाइड्स में अच्छा सा डिस्कस करेंगे। बस मैं आपको लोकेशन दिखाया, ठीक है। आपको वेस्ट एशिया में दिख रहा है। सऊदी अरेबिया के ईस्टर्न साइड में अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, मतलब रेड सी के बाद। तो सऊदी अरेबिया एंड ईरान के बीच में एक एरिया है Persian Gulf. इसकी Border Countries के बारे में हम ठीक से डिस्कस करेंगे आने वाले स्लाइड्स में। The body of water is historically and internationally known as Persian Gulf. Arab governments refer to it as the Arabian Gulf. देखो अरब कंट्रीज इसको अरेबियन गल्फ बोलते हैं, बाकी दुनिया इसको Persian Gulf बोलते हैं। Name Gulf of Iran is used by International Hydrographic Organization. देखो आई एच ओ जो इंटरनेशनल हाइड्रोग्राफिक ऑर्गेनाइजेशन है वो Persian Gulf को गल्फ ऑफ ईरान भी बोलते हैं। Persian Gulf was a battlefield of the 1980-1988 Iran-Iraq war in which each side attacked the other's oil tankers. अब देखो दोस्तों, ये जो Persian Gulf area है ना, ऑयल एंड गैस के लिए बहुत ही फेमस है। इसके बारे में अभी हम डिस्कस करेंगे आगे, बस मैं आपको इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ। 1980 से 88 का ईरान इराक वार जो हुआ था ना, सबसे बड़ा वार था जो Persian Gulf area में हुआ था। Persian Gulf has many fishing grounds, extensive reefs, mostly rocky but also coral, and abundant pearl oysters, but its ecology has been damaged by industrialization and oil spills. बाकी सारे गल्फ जैसा Persian Gulf में भी मरीन डाइवर्सिटी है, बायोडाइवर्सिटी बहुत है, फिशिंग ग्राउंड ज़्यादा है, एक्सटेंसिव रीफ्स है, कोरल है, रॉकी भी है, मतलब पत्थर से बना हुआ बहुत सारे रीफ्स है, एंड अबंडेंट पर्ल ऑयस्टर्स है। ये पर्ल ऑयस्टर्स क्या है मैं आपको समझा देता हूँ।
मैंने आपको अभी भी बताया पर्ल ओयस्टर के बारे में, जो Persian Gulf एरिया में बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। Persian Gulf एरिया की मरीन बायोडाइवर्सिटी की बात करें दोस्तों तो उधर कोरल रीफ्स है, फिशिंग ग्राउंड्स है, मरीन ecology भी तरह तरह का है। पर दोस्तों इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से, ऑयल टैंकर से जो ऑयल स्पिल होता है उसकी वजह से उधर की मरीन बायोडाइवर्सिटी जो है खत्म होते नजर आता है। उधर की एक पेक्यूलियरिटी है पर्ल ओयस्टर। अब इसके बारे में समझने की कोशिश करेंगे। देखो दोस्तों, पर्ल ओयस्टर एक टाइप ऑफ एनिमल है। जैसे आप इस फोटो में देख सकते हो, ये है पर्ल ओयस्टर। इसकी क्रॉस सेक्शन फोटो है। पर्ल ओयस्टर में पर्ल बनता है दोस्तों, नेचुरल पर्ल। वही पर्ल दोस्तों जो हिंदी में हम मोती बोलते हैं, ज्वेलरी में जो यूज होता है, ये नेचुरली बनता है पर्ल ओयस्टर के अंदर। अब देखो, there are essentially three types of pearl. Pearl तीन तरह का होता है, एक नेचुरल, एक कल्चर्ड, एक इमिटेशन। नेचुरल मतलब वही जैसे आप फोटो में देख सकते हो, इस तरह इस एनिमल के शरीर के अंदर बनता है पर्ल। वो कैसे बनता है मैं आपको आगे समझाऊंगा। दूसरा है कल्चर्ड। कल्चर्ड मतलब एक आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट में इसे बनवाता है, मतलब ट्रीट करके, कोई फार्मिंग करके। तीसरा है इमिटेशन, जो बेसिकली रेप्लिका जो बोलते हैं ना, इमिटेटेड वन, कॉपीड प्रोडक्ट। अब देखो नेचुरल पर्ल के बारे में देखते हैं। नेचुरल पर्ल को ओरिएंटल पर्ल भी बोलते हैं। Forms when an irritant works its way into a particular species of oyster, mussel और क्लैम। ये जो पर्ल ओयस्टर है ना दोस्तों, मैंने अभी भी बताया एक एनिमल है, इसको बाहर से कोई पैरासाइट अटैक करता है ना, इसके शरीर के अंदर अगर घुस गया तो ये क्या करते हैं, एक फ्लूइड सिक्रीट करता है। मतलब मान लो एक पैरासाइट इसके शरीर के अंदर आ गया छोटा सा, तो इसकी शरीर से क्या होगा, एक फ्लूइड जो है इस तरह कवर होगा, ठीक है, उसको मारने के लिए। धीरे धीरे ये जो फ्लूइड बार बार लेयर अपॉन लेयर कोट होगा, बाद में जाके ये पर्ल बनेगा इस तरह। तो मतलब जहां भी आप इस तरह पर्ल दिख रहे हो ना, इधर कोई एक इरिटेंट, एक फॉरेन बॉडी आया था, इसको मारने के लिए इस तरह इधर से एक फ्लूइड सिक्रीट हो गया, इसके ऊपर आ गया, वो लेयर अपॉन लेयर ऐसे इकट्ठा होके जमा होके पर्ल बनता है। तो ऐसे बनता है नेचुरल पर्ल जो हम ज्वेलरी में यूज करते हैं। बहुत कॉस्टली होता है दोस्तों। अब दोस्तों डिस्कस करेंगे Persian Gulf के बॉर्डरिंग कंट्रीज के बारे में, जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में सबसे इंपॉर्टेंट है। The lands around the Persian Gulf are shared by eight countries, namely Bahrain, Iran, Iraq, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia and the United Arab Emirates. एक बार मैप में आपको पूरा लोकेशन समझा देता हूँ दोस्तों। ये जो दिख रहा है आपको, ये है Persian Gulf. Persian Gulf की स्टार्टिंग जो है इधर से होता है और एंड होता है स्ट्रेट ऑफ होर्मुज में। वैसे Persian Gulf को गल्फ ऑफ ओमान से कनेक्ट करता है स्ट्रेट ऑफ होर्मुज। ध्यान दीजिएगा, सबसे इंपॉर्टेंट है स्ट्रेट ऑफ होर्मुज Persian Gulf को गल्फ ऑफ ओमान में कनेक्ट करता है। अब देखो दोस्तों, Persian Gulf का ईस्टर्न साइड पूरा ले रहा है अपना ईरान, एक बड़ा सा कंट्री है। तो ईस्टर्न साइड पूरा ईरान है और कोई कंट्री नहीं है। ईरान का जाग्रोस माउंटेन ही आपको दिख रहा है, एक मेजर माउंटेन रेंज है ईरान का। अगर एग्जामिनेशन में पूछा जाए तो बता देना कि जाग्रोस माउंटेन जो है ईरान में है। ईरान के वेस्टर्न साइड में आपको दिख रहा है इराक, जबकि इराक का एक छोटा सा एक पार्ट है जो Persian Gulf से अपना बॉर्डर शेयर कर रहा है। इराक का कैपिटल है दोस्तों बागदाद।
राइट। इराक के नीचे आपको कुवैत दिख रहा है, कुवैत का कैपिटल कुवैत सिटी दिख रहा है। कुवैत के नीचे आपको सऊदी अरेबिया दिख रहा है, सऊदी अरेबिया का कैपिटल रियाद इधर दिख रहा है। सऊदी अरेबिया के ईस्टर्न साइड में छोटा सा एक कंट्री है दोस्तों, आइलैंड कंट्री बहरीन, बहरीन का कैपिटल मनामा। सऊदी अरेबिया के अगेन ईस्टर्न साइड में बहरीन के नीचे आपको कतर दिख रहा है, कतर का कैपिटल दोहा। सऊदी अरेबिया के साउथ ईस्टर्न साइड में यूनाइटेड अरब एमिरेट्स दिख रहा है, इसका कैपिटल अबू धाबी दिख रहा है। वैसे यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में recently Indian Premier League cricket matches हुए थे तीन सिटीज़ में, तीनों सिटीज़ इधर है, Abu Dhabi, Dubai and Sharjah, तीनों पोर्ट सिटी है। यूएई के नीचे आपको ओमान दिख रहा है, ओमान का कैपिटल है मस्कट, अगेन एक पोर्ट सिटी है। वैसे दोस्तों ओमान तो गल्फ ऑफ ओमान से अपना बॉर्डर शेयर कर रहा है, Persian Gulf कहाँ से आ गया आपको मैप से यही पता चल रहा होगा ना। पर दोस्तों ठीक से देखने से आपको ये पता चलेगा ओमान के ऊपर यूएई है, यूएई के ऊपर एक छोटा सा सिटी है खसब सिटी, जो ओमान के पार्ट है। Basically Khasab is an exclave of Oman. इस तरह की जो प्लेसेस है दोस्तों जो मदर कंट्री से डिवाइडेड रहता है पर मदर कंट्री का पार्ट रहता है, इस तरह के प्लेसेस को एक्सक्लेव बोलते हैं। ये जो खसब सिटी है it is part of Oman. Khasab city Persian Gulf से अपना बॉर्डर शेयर करता है, इसलिए ओमान भी आ गया Border Countries में। एक्सक्लेव का और एक एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूँ। मान लो दोस्तों ये यूएसए का मैप है, यूएसए के मैप के ऊपर आपको कनाडा दिखाई देगा। वैसे कनाडा के ऊपर छोटा सा एक पार्ट है, वो है अलास्का। तो basically Alaska is a is an exclave of United States of America. अब आपको समझ में आ गया होगा ना ये एक्सक्लेव मतलब क्या होता है। वैसे ही ओमान का एक्सक्लेव है खसब। देखो खसब सिटी जो है ओमान से लैंड बॉर्डर शेयर नहीं कर रहा है, फिर भी खसब सिटी ओमान का एक पार्ट है, राइट। अब और एक आइलैंड है इंपॉर्टेंट, खेशम आइलैंड। ये खेशम आइलैंड जो है दोस्तों ईरान का पार्ट है, ठीक है। यही है मेजर बॉर्डरिंग कंट्रीज जो Persian Gulf में है। और क्या लिखा है इसमें देखो, एक गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल है Persian Gulf बॉर्डरिंग कंट्रीज के बीच में। उसमें मेंबर्स कौन कौन सा देखो, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है, बहरीन है, सऊदी अरेबिया है, Oman, Qatar, Kuwait Gulf Cooperation Council के मेंबर्स है। इसमें केवल दो ही कंट्री नहीं है, ईरान एंड इराक, ठीक है। आप देखो out of Persian Gulf countries Iran, Iraq, Kuwait, United Arab Emirates and Saudi Arabia are members of OPEC. OPEC के बारे में हमारे चैनल में ऑलरेडी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन सीरीज में एक वीडियो है हर्षित सर के, हर्षित सर से बनाया हुआ। Organisation of petroleum exporting countries है ओपेक। इसमें Iran, Iraq, Kuwait, United Arab Emirates and Saudi Arabia आता है। Being major producers of crude oil and natural gas, there is a commonality of interest among these countries. क्या कॉमनैलिटी है दोस्तों? तेल बेसिकली और पैसे। देखो दोस्तों गल्फ कंट्रीज जितने भी है, जहां भी ऑयल बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस होता है वो सब रिच कंट्रीज है। दुनिया भर में अपना तेल बेचते रहते हैं लोग और पैसे बहुत कमाए हैं। अगर आप फॉरेन एक्सचेंज रेट्स देखोगे ना, इंडियन रुपी और कुवैती दिनार या बहरीन दिनार से आपको 150 से ऊपर मिलेगा। मुझे लग रहा है कुवैत दिनार सबसे ज़्यादा एक्सचेंज रेट जो है कुवैत दिनार को है। The commonality of interest are given rise to their own prosperity and subsequently economico-political entanglements among them. तो बेसिकली पैसा ज़्यादा आने से प्रॉब्लम तो होगा ही, आपको पता ही है। वैसे इंडिया जैसे इतना एक मीडियम कंट्री रहने से बाकी देशों से इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता है। अब देखो इन लोगों का प्रॉब्लम ये है कि इन लोगों के पास पैसे ज़्यादा आ गया, पैसे ज़्यादा आना से नॉर्मली प्रॉब्लम होना ही है, ह्यूमन साइकोलॉजी है, कंट्री का भी साइकोलॉजी वही है, तो इनके बीच में प्रॉब्लम चलते रहते हैं। वैसे ज्योग्राफिकली जो भी प्लेसेस इंपॉर्टेंट है मैंने आपको बता दिया, आई होप आपको समझ में आ गया। अब थोड़ा Persian Gulf का ज्योग्राफी देख लेते हैं दोस्तों। Inland sea of some 2,51,000 square kilometers is connected to the Gulf of Oman in the east by Strait of Hormuz, and its western end is marked by the major river delta of the Shatt al-Arab, which carries the waters of Euphrates and Tigris. कहने का मतलब ये है दोस्तों, आपको इधर Persian Gulf दिख रहा है, इधर आपको गल्फ ऑफ ओमान दिख रहा है, दोनों को कनेक्ट करते हैं स्ट्रेट ऑफ होर्मुज। मैंने आपको पहले भी बताया ये Persian Gulf का वेस्टर्न एंड है, ये Persian Gulf का ईस्टर्न एंड है दोस्तों। अब वेस्टर्न एंड में क्या बता रहा है, एक रिवर डेल्टा बना हुआ है। कौन सा रिवर का? Shatt al Arab. Shatt al Arab river आपको मैं मैप में अगर दिखाऊं दोस्तों, ये Persian Gulf है, ये इसका वेस्टर्न एंड है। आप देख ही सकते हो दो बड़े रिवर्स आके इधर मिल रहा है। कौन सा है? एक यूफ्रेटिस है, टिग्रिस है। दोस्तों यूफ्रेटिस एंड टिग्रिस जो है सेंट्रल एशिया के मेजर रिवर्स है, दोनों का ओरिजिन जो है इधर है टर्की में। बहुत सारे कंट्री से बहते हुए बाद में आके ये Persian Gulf में मिलता है। जहां ये मिलता है ना दोस्तों, इधर से ये शाट अल अरब का पार्ट है, शाट अल अरब रिवर है। अब देखो ईरान में इस रिवर को अरवंद रूड बोलते हैं, रूड का मतलब होता है रिवर। शाट अल अरब रिवर का पूरा लेंथ है 989 किलोमीटर्स। आपको दिख ही रहा है ये शाट अल अरब रिवर का डेल्टा बना हुआ है ये एरिया में पूरा, बेसिकली इराक एरिया में। अब Persian Gulf के बारे में, Persian Gulf is about 56 kilometre wide at its narrowest. कहने का मतलब ये है दोस्तों, सबसे नैरो कहाँ है? स्ट्रेट ऑफ होर्मुज में, ये जो है 56 किलोमीटर है। अब क्या है, waters are overall very shallow, maximum depth is 90 metres. पूरा Persian Gulf का डेप्थ देखने से 90 मीटर डीप है मैक्सिमम। एवरेज डेप्थ जो है Persian Gulf का ओनली 50 मीटर्स है, तो ज्यादा डीप नहीं है कहने का मतलब। Various small islands also lie within the Persian Gulf, some of which are subject to territorial disputes between the states of the region. देखो दोस्तों, आपको Persian Gulf में छोटे मोटे आइलैंड्स बहुत सारा दिख रहा होगा, जहां मैं मार्क कर रहा हूँ ये सब छोटे मोटे आइलैंड्स है। बाकी दुनिया में जैसे होता है छोटे मोटे आइलैंड्स के लिए टेरिटोरियल डिस्प्यूट्स चलते रहते हैं, इधर भी है। तो दोस्तों ये है Persian Gulf के बारे में थोड़ा सा ज्योग्राफी। अब दोस्तों शाट अल अरब रिवर के और एक फोटो मैं आपको दिखा देता हूं। आपको इधर टिग्रिस रिवर दिख रहा है, इधर यूफ्रेटिस रिवर दिख रहा है, दोनों आके मिलते हैं कुरना में। कुरना में से शाट अल अरब शुरू हो जाता है इस तरह। अब देखो दोस्तों ये आके अरेबियन गल्फ में मिलता है, मतलब हमारा Persian Gulf. इसके एक ईस्टर्न ट्रिब्यूटरी आपको दिख रहा है करुण रिवर, इधर एक शाट अल बसरा दिख रहा है। इतनी डीप जाने की जरूरत नहीं है, बेसिकली शाट अल अरब रिवर के एक लोकेशन में आपको दिखा दिया, राइट। अब दोस्तों आपको मैं एक इंटरेस्टिंग फोटो दिखा देता हूं, Persian Gulf at night from International Space Station. International Space Station से रात को Persian Gulf का एक फोटो है ये। आपको इधर कुवैत सिटी दिख रहा है जो कुवैत का कैपिटल है, कतर का कैपिटल दोहा दिख रहा है, ये बहरीन दिख रहा है।
अबू धाबी दिख रहा है, यूएई का कैपिटल, यूएई का एक मेजर सिटी दुबई दिख रहा है, स्ट्रेट ऑफ होर्मुज आपको इधर दिख रहा है। ईरान का एक मेजर पार्ट है जाग्रोस माउंटेन्स, मैंने आपको दिखाया था पहले भी, ये तेहरान ईरान का कैपिटल है। तो बहुत ज़बरदस्त फोटो है दोस्तों, रात को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से Persian Gulf ऐसे दिखता है। अब दोस्तों डिस्कस करते हैं oil and gas in Persian Gulf. Persian Gulf and its coastal areas are the world's largest single source of petroleum and related industries. Persian Gulf और इसके कोस्टल एरियाज को मिलाओगे तो दुनिया का सबसे बड़ा single source of petroleum and related industries है ये। Safaniya oil field, world's largest offshore oil field, is located in the Persian Gulf. दुनिया का सबसे बड़ा ऑफशोर ऑयल फील्ड, ऑफशोर मतलब शोर से समुद्र की तरफ, सबसे बड़ा ऑयल फील्ड जो है सफानिया ऑयल फील्ड, ये Persian Gulf में है। Large gas veins have also been made with Qatar and Iran sharing a Juyan field across the territorial median line, North field in Qatari sector, South Pars field in Irani sector. कहने का मतलब ये है दोस्तों, आपको इधर कतर दिख रहा है, आपको इधर ईरान दिख रहा है, कत-, इधर इस एरिया में ऑयल डिस्कवरी हुआ था। ये डिबेट किया था दोनों कंट्रीज के बीच में। ये जो कतर के नॉर्थ साइड एरिया ने कतर को दिया, ईरान के साउथ में जितना एरिया था वो ईरान को दिया। इस पैसे का इस्तेमाल करके कतर ने बहुत पैसा कमाया। उन्होंने substantial liquefied natural gas and petrochemical industry setup किया और बहुत पैसे कमाया। 2002 में Persian Gulf nations of Bahrain, Iran, Iraq, Kuwait, Qatar, Saudi Arabia and UAE produced 25% of world's oil. पूरा दुनिया का 25% ऑयल इन्हीं Persian Gulf कंट्रीज ने बनाए थे। Two thirds of world's oil, world's crude oil reserves इनके पास है, ठीक है। Two by third of world's crude oil reserves Persian Gulf countries के पास है। 35% ऑफ वर्ल्ड्स नेचुरल गैस रिजर्व्स भी Persian Gulf स्टेट्स के पास है, ठीक है। पूरे दुनिया में नेचुरल गैस रिजर्व जो है उसके 35% Persian Gulf कंट्रीज के पास है। आप देखो दोस्तों, और एक इंटरेस्टिंग बात है, oil rich countries excluding Iraq that have a coast line on Persian Gulf are referred to as Persian Gulf states. आप दोस्तों Persian Gulf स्टेट्स किसको बोलते हैं? इराक को छोड़ के जितने भी कंट्री है ना जो Persian Gulf से अपना बॉर्डर शेयर कर रहा है एक्सक्लूडिंग इराक, ये सब Persian Gulf स्टेट्स हैं। इराक क्यों नहीं है? इराक इसलिए नहीं है दोस्तों, इराक का वैसे भी एक छोटा सा बॉर्डर है Persian Gulf से, और ये जो एरिया है ना, ये जो रिवर है ना शट अल अरब रिवर, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था, इस रिवर का डेल्टा एरिया है, पूरा डेल्टा एरिया है, ठीक है। इसलिए इराक को छोड़ दिया। इराक को छोड़ के Iran, Kuwait, Saudi Arabia, Bahrain, Qatar, UAE and Oman, ये सारे कंट्रीज जो है Persian Gulf स्टेट्स काउंट होता है, राइट। तो दोस्तों that's the end of it. और एक बार मैं आपको इंपॉर्टेंट लोकेशंस दिखा देता हूँ जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में इंपॉर्टेंट है। ये आपको Persian Gulf दिख रहा है, इधर गल्फ ऑफ ओमान दिख रहा है। Persian Gulf जाके गल्फ ऑफ ओमान में मिलता है स्ट्रेट ऑफ होर्मुज के through. Important bordering countries Iran, Iraq, Saudi Arabia, Bahrain, Qatar, United Arab Emirates and Oman. Oman वैसे गल्फ ऑफ ओमान से अपना बॉर्डर शेयर करता है, पर ओमान का एक एक्सक्लेव है खज़ब सिटी, वो जाके Persian Gulf में मिलता है। और इंपॉर्टेंट एक माउंटेन रेंज है ईरान का, जाग्रोस माउंटेन रेंज, वो Persian Gulf के पास में है। इंपॉर्टेंट पोर्ट सिटीज बताने से कुवैत सिटी, Jubail city, Dammam, Doha, Abu Dhabi, Dubai, Sharjah. इधर एक आइलैंड है ईरान का पार्ट है, खेशम आइलैंड, ये भी इंपॉर्टेंट है। एक किश आइलैंड है ईरान का पार्ट है। और कौन सा है? बुशेर है। ये सब इंपॉर्टेंट पोर्ट सिटीज़ है। और एक रिवर के बारे में आपको बता ही दिया था, शाट अल अरब रिवर, इधर जो है ये पूरा डेल्टा बना हुआ है इराक में। Persian Gulf स्टेट्स किस किस को बोलते हैं? इराक को छोड़ के जितने भी Border Countries है, सात Border Countries है, इराक को छोड़ के उसको Persian Gulf स्टेट्स बोलते हैं। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा जितने भी लोकेशंस मैंने आपको दिखाए, आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में ये सब इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आप लोगों की वैल्यूएबल सजेशंस एंड कमेंट्स आप मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स के थ्रू। इस तरह और भी वीडियोस हम लेके आएंगे। लाइक किया बिना मत जाइएगा दोस्तों, जितना आप लाइक करोगे उतना हमारा वीडियो का एंगेजमेंट बढ़ता है। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा। Thank you for watching, have a nice day, bye bye.